नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पे। आप सभी लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद polytechnic उत्तर प्रदेश के द्वारा 3 जुलाई 2023 को एक रिवाइज्ड इंफॉर्मेशन ब्रोकर जारी किया गया, जिसमें एक बड़ी अपडेट आपके लिए आई। अपडेट तो कई सारी हैं फीस भुगतान से रिलेटेड, लेकिन आपके प्रवेश परीक्षा से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट निकल करके आ रही है कि इस बार एंट्रेंस एग्जाम में negative Marking, नकारात्मक अंक देय होगा या नहीं होगा। तो चलिए इसी पुस्तिका में हम नीचे आते हैं। आप लोग यहां पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा polytechnic 2023 का ही ये इंफॉर्मेशन ब्रोकर है और रिवाइज्ड इंफॉर्मेशन ब्रोकर है। इसके पहले का आप लोग देख सकते हैं entrance एग्जाम में negative Marking का प्रावधान था, लेकिन इस बार negative Marking आप सभी का नहीं होगा। सबसे पहला अपडेट यहां पे हम आप लोग आपको दिखा दें फीस भुगतान को लेकर के, फीस आप लोग कैसे भरेंगे। तो यहां पे एक यूपीआई का फीचर जोड़ दिया गया है, आप लोग यूपीआई से भी अपना फीस जो भी है वो सबमिट कर सकते हैं। चलिए नीचे आते हैं, यहां पे डायरेक्ट हम मूल्यांकन एवं प्रवेश प्रक्रिया पर आते हैं। यहां पे देख सकते हैं प्रवेश परीक्षा केंद्र आदि टेलीग्राम पर हम उपलब्ध करा देंगे। ये पीडीएफ आप लोग पूरा पढ़ लीजिएगा। डायरेक्ट देखिए हम यहां पर आ चुके हैं बिंदु संख्या चार पर, बिंदु क्रमांक चार पर। बिंदु क्रमांक चार जो है लिखा गया है मूल्यांकन एवं negative Marking. तो बिंदु क्रमांक चार में क्रमांक एक दिया गया है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र में प्रत्येक प्रश्न में उत्तर के कुल चार विकल्प होंगे। आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा, उसमें चार विकल्प दिए जाएंगे और प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर पर चार अंक दिए जाएंगे। तो ये वही बात हो गई जो पहले के ब्रोकर में दिया गया था। चलिए दूसरा बिंदु देखते हैं, दूसरे बिंदु पर चर्चा करते हैं। ध्यान से वीडियो एंड तक देखिएगा, नहीं तो बाद में कमेंट करते फिरेंगे कि ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ। तो दूसरा बिंदु कह रहा है बिंदु चार का, उत्तर के चारों विकल्पों में केवल एक उत्तर विकल्प सही होगा। यह भी ठीक बात है, केवल एक ही विकल्प सही होता है, बहुत बढ़िया बात है, अच्छी बात है। चलिए तीसरे विकल्प पर चर्चा करते हैं। तीसरा विकल्प कहता है बिंदु क्रमांक चार का, गलत उत्तर देने पर कोई नकारात्मक अंक, negative मार्क्स दे नहीं होगा। पुराने पीडीएफ में दिया गया था कि एक नंबर काटा जाएगा गलत प्रश्न का उत्तर करने पर, ठीक है, सही प्रश्न का एक गलत उत्तर करने पर। लेकिन अगर आप प्रश्न का कोई गलत उत्तर कर देते हैं, आपका आंसर गलत हो जाता है, तो यहां पे साफ साफ मेंशन किया गया है, प्रदर्शित किया गया है, अंकित किया गया है, गलत उत्तर देने पर कोई नकारात्मक अंक, negative मार्क्स दे नहीं होगा। यह आप सभी के लिए खुशखबरी है, एक अच्छी न्यूज है। अब आपको क्या करना है, पूरे पूरे सौ प्रश्नों के आंसर करने हैं, ठीक है। आपके क्या पता जो आपको उत्तर नहीं आ रहा है उसको भी कर दीजिए, क्या पता लग बाई चांस आपका वह उत्तर भी सही हो जाए, तो इसका, इससे आपके मेरिट में फायदा होगा।
आपका नंबर बढ़ जाएगा। लेकिन negative marking हटा देने से नुकसान क्या है सर? नुकसान क्या है कि आपका जो कट ऑफ है वो हाई जा सकता है, खासकर group A diploma in engineering में और खासकर group E one E two diploma in pharmacy में कट ऑफ जो है ज़्यादा जा सकता है गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए और एडेड कॉलेजेस के लिए। आप बिंदु संख्या चार पर देख लेते हैं। बिंदु संख्या चार क्या कहता है, तो किसी प्रश्न के गलत होने, मान लीजिए परिषद द्वारा जो व्यवस्थित प्रश्न था वो प्रश्न ही गलत साबित हो जाए बाद में, अथवा उत्तर के दो विकल्प सही होने पर, ठीक है, कोई प्रश्न दिया गया है उसका दो विकल्प सही हो जाता है तो उस प्रश्न को हल करने वाले अभ्यर्थी को पूरे चार अंक दिए जाएंगे। तो यह भी व्यवस्था वही पुरानी है। अगर भाई किसी प्रश्न का दो विकल्प सही हो जाता है तो अगर विद्यार्थी दोनों में से कोई भी विकल्प पे लगा देता है तो उसको आंसर, उसके आंसर पर आपको नंबर दिया जाएगा। लेकिन और प्रश्न भी गलत हो जाता है परिषद द्वारा व्यवस्थित, तब भी आपको चार का चार नंबर मिलेगा। लेकिन जो कंक्लूजन निकल करके आ रहा है कि किसी भी प्रकार का निगेटिव जो है अंक आपको नहीं मिलेगा, यही आपके लिए सबसे बड़ी अपडेट है। बिंदु संख्या पांच, बिंदु क्रमांक पांच कह रहा है एक प्रश्न के एक से अधिक उत्तर देने पर उस प्रश्न का उत्तर अमान्य माना जाएगा। कोई एक क्वेश्चन पूछा गया है उसका आप चारों विकल्प भर देते हैं, तीन विकल्प भर देते हैं, दो विकल्प भर देते हैं, तो जब एक से अधिक उत्तर दे देंगे तब आपका वो प्रश्न नहीं माना जाएगा, अर्थात आपका उस प्रश्न का मूल्यांकन नहीं होगा। तो एक बार मैं फिर से कंक्लूड कर देता हूं बिंदु संख्या चार के तहत बिंदु संख्या तीन को। तो बिंदु संख्या चार का बिंदु संख्या तीन कहता है कि गलत उत्तर देने पर कोई negative मार्क दे नहीं होगा, नकारात्मक अंक दे नहीं होगा। अब आप लोग भाई खुश हो जाइए, तैयारी थोड़ा सा और मजबूत कर लीजिए। यह भी सही बात है कि कट ऑफ आपका जो है हाई जा सकता है, क्योंकि अब आप क्या करेंगे, पूरा जितना प्रश्न दिया रहेगा सबको आप हल करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे, बल्कि हल करेंगे भी। चलिए और भी जैसे कोई अपडेट आता है आपको तुरंत वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बात और, क्लास आपका अब दो दो क्लासेस होंगी, सुबह दस बजे से और रात्रि आठ बजे से, क्योंकि परीक्षा सर पर है, निकट है। चलिए मिलते हैं नए क्लास के साथ। जय हिंद।